नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं कुछ गलतियों के बारे में बात करने वाला हूं जो कि अक्सर यूट्यूबर जाने अनजाने में करते हैं। जब उनका चैनल मोनेटाइज हो जाता है तो वो गलतियों को करना शुरू कर देते हैं और उनकी गलतियों की वजह से उनका चैनल मोनेटाइज होने के बाद फिर फिर डीमोनेटाइज कर दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको उन गलतियों के बारे में आगे बताऊंगा कि कौन सी गलतियां आपको नहीं करना है जब आपका YouTube channel monetize हो जाए तो, नहीं तो आपका चैनल फिर फिर डीमोनेटाइज कर दिया जाएगा। दोस्तों, पहले क्या था कि जब किसी का चैनल जो है मोनेटाइज होता था, उसके बाद अगर वो कोई गलती करता था तो उसका चैनल एक सप्ताह के लिए या फिर पंद्रह दिन के लिए या फिर एक महीने के लिए जो है डीमोनेटाइज कर दिया जाता था और एक महीने बाद या पंद्रह दिन बाद फिर से उसका चैनल पहले के जैसा मोनेटाइज कर दिया जाता था, उसकी अर्निंग चालू हो जाती थी। लेकिन दोस्तों, अब ऐसा नहीं है। अब यूट्यूब बहुत स्ट्रिक्ट हो गया है। अगर आप कोई गलती करते हैं चैनल मोनेटाइज होने के बाद, तो अब क्या करता है यूट्यूब, आपके AdSense account को परमानेंटली डिसेबल कर देता है और आपकी सारी मेहनत पे पानी फिर जाएगा। क्यों? क्योंकि जब एक बार AdSense जो है परमानेंटली डिसेबल हो जाता है ना, तो उसके बाद वो फिर इनेबल नहीं होता है। और मैं आपकी जानकारी के लिए आपको एक बात बता देता हूँ कि एक आदमी अपने जीवन में एक बार ही AdSense account बना सकता है, एक नेम और एक एड्रेस पे। वो दोबारा अपनी ज़िंदगी में कभी AdSense account नहीं बना सकता। इसलिए आपको अपने AdSense account को बचा के रखना है। चैनल मोनेटाइज हो जाने के बाद आपको गलती नहीं करना है। तो कौन सी गलती नहीं करना है मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ, वीडियो को पूरा देखना। तो दोस्तों, सबसे पहली गलती की बात करूं तो वो है आपको जो है Invalid click activity अपने चैनल पर नहीं करना है। अब Invalid click activity क्या है मैं आपको बताता हूं। देखिए, होता क्या है कि जब आपका YouTube channel monetize हो जाता है तो बहुत जिनको पता है भाई अच्छी बात है, जिनको नहीं पता है तो उनको मैं ये बता रहा हूँ कि ज़्यादा कमाई के चक्कर में लोग गलतियां करते हैं। गलतियां क्या करते हैं कि अपनी वीडियो को अपने मोबाइल फ़ोन में देखना चालू कर देते हैं, खुद ही अपनी वीडियो को खुद देखते हैं, ऐड भी देखते हैं, ऐड पर क्लिक भी करते हैं। पहली गलती ये करते हैं। तो आपको क्या नहीं करना है, जिस चैनल में आपका जो है अपने YouTube channel आपने लॉगिन किया है उस चैनल में आपको कभी भी अपनी वीडियो को प्ले नहीं करना है, नहीं देखना है, नहीं तो ऐड आएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे या फिर ऐड देखेंगे तो ये Invalid click activity माना जाता है। इसके अंतर्गत जो है आपका चैनल demonetize कर दिया जाएगा। और कुछ लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिमाग लगाते हैं जो लोग, वो जो है सोचते हैं मैं अपने फ़ोन में नहीं देखूंगा, तो वो अपने फ़ोन का इंटरनेट अपने दोस्तों के फ़ोन में कनेक्ट करके अपने दोस्तों से अपनी वीडियो को दिखवाते हैं या फिर खुद ही देखते हैं। तो ये भी Invalid click activity है, क्योंकि आपको अपने फ़ोन का इंटरनेट, अपने फ़ोन का नेटवर्क अपने दोस्तों में शेयर नहीं करना है, शेयर करके अपनी वीडियो को नहीं दिखवाना है, ना ही देखना है, नहीं तो आपके चैनल को प्रॉब्लम में जो है हो जाएगी। और आपको क्या नहीं करना है, मान लीजिए आप जिस घर में रहते हैं, आपके मम्मी पापा भाई बहन भाभी भैया कोई भी होंगे, तो आपको जो है उनके जो है मोबाइल में बार बार अपनी वीडियो को नहीं देखना है, क्योंकि लोकेशन से भी यूट्यूब पकड़ लेता है। अगर आप एक ही लोकेशन पे अपनी वीडियो को अपने रिलेटिव वाले मोबाइल में रोज़ देखे देखे जा रहे हैं, बहुत बार प्ले कर रहे हैं, ऐड आ रहा है, ऐड पर क्लिक कर रहे हैं, तो इससे भी गूगल को डाउट हो जाता है कि आप ही, मतलब कि जहां आपका फ़ोन है लोकेशन बता रहा है कि आप यहाँ पे अपना चैनल इस फ़ोन में चलाते हैं, और वही लोकेशन में रोज़ आसपास के मोबाइल फ़ोन में आप वीडियो को ले प्ले किए जा रहे हैं, प्ले किए जा रहे हैं, तो यूट्यूब को डाउट हो जाता है कि आप ही जो है अपने लोकेशन में अपनी वीडियो को बार बार देख रहे हैं और रेवेन्यू जो है अपना पैसा बढ़ा रहे हैं। तो ऐसी गलतियां आपको नहीं करना है, नहीं तो आपको जो है Invalid click activity का सामना करना पड़ेगा और आपका AdSense account permanently disable हो जाएगा। अब दूसरी गलतियां आपको क्या नहीं करना है, दूसरी गलती है misleading metadata आपको नहीं करना है। तो misleading metadata क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखिए शुरू में क्या होता है, सबको पता है कि जब चैनल रिव्यू में भेजा जाता है मोनेटाइज करने के लिए तो यूट्यूब सारी चीज़ें चेक करता है कि आपका वीडियो है कि नहीं, आपका ऑडियो है कि नहीं, आपका खुद का फेस है कि नहीं, तो बहुत सारी चीज़ें। तो ईमानदारी से लोग शुरू में काम करते हैं तब तक जब तक कि उनका चैनल मोनेटाइज नहीं हो जाता है। जब चैनल मोनेटाइज हो जाता है तो कुछ लोग होशियार वाला दिमाग लगाते हैं, जाने अनजाने में क्या करते हैं, वो सोचते हैं कि अब तो मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया है, अब तो मैं कुछ भी करूंगा, व्यू जाने से मतलब है, व्यू जाएगा तो पैसा आएगा। तो वो लोग क्या करते हैं कि जो उनके वीडियो में नहीं होता है, अनावश्यक कीवर्ड टाइटल में, डिस्क्रिप्शन में, टैग में या फिर थंबनेल में डालते हैं, जो कि उनकी वीडियो में होता ही नहीं है। केवल क्यों डालते हैं, व्यूज के चक्कर में कि जो भी कीवर्ड ट्रेंड में चल रहे हैं, जो भी वीडियो ट्रेंडिंग में चल रही है, उनका कीवर्ड, या जो यूट्यूबर मतलब अच्छे हैं जिनके ज़्यादा व्यू व्यूज आ रहे हैं, उनका कीवर्ड या फिर उनका नेम लेट जो है डाले पड़े रहते हैं डिस्क्रिप्शन में, टैग में भर भर के। तो आपको ये गलतियां नहीं करनी है। आपका वीडियो जिस टॉपिक पर हो उसी टॉपिक पर आपको थंबनेल में लिखना है, टाइटल में लिखना है, डिस्क्रिप्शन में लिखना है, टैग लगाना है, नहीं तो misleading metadata आपके चैनल पर ये प्रॉब्लम आएगी, तो इसके अंतर्गत आपका YouTube channel जो है डिमोनेटाइज कर दिया जाएगा। अब दोस्तों मैं बात करूं तीसरी गलती की, तो तीसरी गलती लोग क्या करते हैं, देखिए कुछ कंटेंट ऐसे होते हैं जिनको कि यूट्यूब मोनेटाइज नहीं करता है। मतलब यूट्यूब की एक गाइडलाइन है, कुछ कंटेंट ऐसे हैं जो कि advertisement friendly नहीं होते हैं। जैसे कि आप कोई डेंजरस कंटेंट बनाते हैं या कोई स्पैम से रिलेटेड कंटेंट बनाते हैं, वीडियोज़ बनाते हैं, या फिर जो है ऐसी वीडियोज़ बनाते हैं जिनका कि कोई मतलब ही नहीं, ना किसी को ज्ञान मिले, ना किसी को आनंद मिले, ना किसी को हंसी आए, ना कुछ है, जिस कंटेंट का कोई मतलब कोई अर्थ ना हो, इस तरह के कंटेंट जो है यूट्यूब पर मोनेटाइज नहीं होते हैं। तो कुछ लोग दिमाग लगाते हैं कि अब तो मेरा चैनल मोनेटाइज हो चुका है, मैं कहीं का भी वीडियो कैसा भी वीडियो उठा के डालूंगा, मेरा चैनल चलेगा, व्यू जाएगा तो पैसा मिलेगा। लेकिन नहीं, जब आप पकड़े जाएंगे तो आपको जो है इस पॉलिसी के तहत जो पॉलिसी है कि मतलब जो कंटेंट होता है advertisement friendly नहीं होता है, इसके अंतर्गत आपका चैनल demonetize कर दिया जाएगा। अब तीसरी गलती के बारे में बात करूँ दोस्तों, तो तीसरी गलती है रीयूज्ड कंटेंट। रीयूज्ड कंटेंट अगर नहीं पता है तो जान लीजिए कि क्या होता है, बारीकी से समझ लीजिए। जब आप किसी दूसरे का कंटेंट उठाकर एकदम जो है वही आप कुछ भी एडिटिंग, कुछ भी अपनी वैल्यू को ऐड नहीं करते हैं, सेम टू ही एकदम, मतलब सेम उसका कंटेंट, सेम उसकी वीडियो अपने चैनल पर छाप देते हैं, डाल देते हैं, तो आपको रीयूज की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगर किसी दूसरे का कंटेंट यूज ही करना है तो उसमें आपको कुछ वैल्यू ऐड करनी पड़ेगी, तभी आप उसका कंटेंट यूज कर सकते हैं। लेकिन कुछ लोग एक्स्ट्रा दिमाग लगाते हैं कि अब मेरा चैनल मोनेटाइज है, मैं दूसरे की वीडियो जो ट्रेंडिंग में चल रही हैं, जिस पे ज़्यादा व्यूज आ रहे हैं, उनकी कैटेगरी का जो यूट्यूबर है उनकी वीडियो को डाउनलोड कर करके, या कोई भी रील्स है उनको डाउनलोड करके अपने चैनल पर डालूंगा, व्यूज ज़्यादा आएगा, मुझे पैसा ज़्यादा मिलेगा। लेकिन दोस्तों इससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है, जिसका कंटेंट आप यूज करेंगे पहली बात तो वो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक देके आपका चैनल उड़वा सकता है। चलो मान लिया उसने आपको कॉपीराइट नहीं दिया, लेकिन, लेकिन आपको जो है रीयूज्ड कंटेंट की प्रॉब्लम आ जाएगी। रीयूज्ड कंटेंट के अंतर्गत आपका जो है YouTube channel YouTube demonetize, आपका AdSense account permanently disable कर देगा। तो इसलिए आपको दूसरे का कंटेंट यूज नहीं करना है चैनल मोनेटाइज हो जाने के बाद। अगर करना भी है तो उसके कंटेंट में एडिटिंग करिए, अपनी कुछ वैल्यू ऐड करिए, उसके बाद अपने चैनल पर अपलोड करिए। अब पांचवी गलती की बात करूं दोस्तों, तो कुछ लोगों के मन में ये होता है, ये चल रहा होता है कि अब तो मेरा चैनल मोनेटाइज है, मेरे चैनल पर 100, 200, 400 वीडियो हैं, ये वीडियो चल रही हैं, अब व्यूज आता रहेगा, चाहे मैं सोता रहूँ, जागता रहूँ या कुछ भी करता रहूँ, पैसा आता रहेगा। तो आपको अपने चैनल पर हमेशा कंसिस्टेंसी बनाए रखना है। ये नहीं सोचना है कि मैं छः महीने साल भर काम नहीं करूँगा तो मेरी पुरानी वीडियो चल रही है, मुझे पैसा आता रहेगा। लेकिन यूट्यूब की एक ऐसी पॉलिसी है, अगर आप छः महीने तक अपने चैनल पर एक्टिव नहीं रहते हैं तो आपका चैनल, आपका एडसेंस जो है इनएक्टिव कर दिया जाता है, आपकी अर्निंग वहीं पर बंद हो जाएगी। तो आपको छः महीने के अंदर, मतलब छः महीने क्रॉस नहीं करना है, उसके पहले अगर आप वीडियो नहीं भी डाल रहे हैं तो कुछ ना कुछ एक्टिविटी अपने चैनल पर आपको करना है। जैसे कि आपको कोई फ़ोटो अपलोड कर देना है, जो क्रिएट पोस्ट करते हैं उसमें फ़ोटो लगा देना है, कोई पोल डाल देना है, या फिर आपको अपने चैनल पर लाइव आना है, या फिर शॉर्ट वीडियो अपलोड करना है, या फिर लॉन्ग वीडियो अपलोड करना है। कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी आपको हमेशा करते रहना है। छः महीने का गैप, गैप जो है आपको अपने चैनल पर नहीं करना है, नहीं तो आपका जो है AdSense account इनएक्टिव कर दिया जाएगा और आपकी कमाई वहीं पे बंद हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी गलतियाँ जो आपको नहीं करनी है। अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो जान लीजिए कि जब आपका YouTube channel monetize हो जाए तो आपको इस तरह की कोई भी गलती नहीं करनी है अपने चैनल पर, नहीं तो आपका चैनल हमेशा के लिए बर्बाद हो जाएगा, हमेशा के लिए डीमोनेटाइज हो जाएगा, चैनल Delete भी हो सकता है।